नमस्कार, आप देख रहे हैं करवा चौथ स्पेशल Kaalchakra की खास पेशकश सौभाग्यवती भव। मैं हूं आपके साथ आशा झा और आज हम कार्यक्रम की शुरुआत कर रहे हैं विश्व की तमाम स्त्रियों के लिए एक कामना के साथ। देही सौभाग्यमा आरोग्यम देही में परम सुखम रूपम देही जयम देही यशो देही द्विषो जही। और आगे इस करवा चौथ को कैसे आज अपने लिए आप बेहद शुभ बना सकती हैं, कैसे आपका और आपके पति का जो साथ है वो 7 जन्मों का बन सकता है, कैसे एक एक जो चीज आपके दाम्पत्य जीवन में बाधा डालने का काम कर रही है उसको दूर भगाने के लिए आज आप कौन से खास उपाय कर सकते हैं, ये सब आपको विशेष जानकारी देने के लिए मेरे साथ रोजाना की तरह कार्यक्रम में मौजूद हैं हमारे खास मेहमान प्रश्न कुंडली विशेषज्ञ Pandit Suresh Pandey जी। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
तो आज का दिन बेहद खास,
करवा चौथ पर कैसे मिलेगा अखंड सौभाग्य का वरदान, जानने के लिए देखिए करवा चौथ स्पेशल Kaalchakra. सौभाग्यवती भव।
जी हाँ, तो आज का दिन बेहद खास है क्योंकि आज है अखंड सौभाग्य पाने का दिन। आज सभी महिलाओं ने अपने पति की लंबी आयु, परिवार की सुख शांति और खुशहाली के लिए करवा चौथ का निर्जला व्रत रखा है। आप भी उनमें से एक हैं। तो आज रात जो चांद निकलेगा वो कैसे आपकी मुरादें झोली भर भर कर पूरी करने वाला है, ऐसा चांद बन जाएगा। आज कौन से उपाय करने से आपको अखंड सौभाग्यवती भव का वरदान, महावरदान मिल सकता है, आज राशि अनुसार कौन से उपाय करेंगे तो आपके और आपके परिवार का मंगल ही मंगल होगा, ये सब कुछ आज जानेंगे हम करवा चौथ स्पेशल में Pandit Suresh Pandey जी से। इसके अलावा अगर आपका कोई सवाल है तो आप हमें फोन भी कर सकते हैं और नंबर खुल चुका है। आज जितनी स्त्रियां हमें चाहती हैं फोन कर ले। आज के दिन आपके हर एक काम बने, खूब प्यार हो आपके और आपके पति के बीच में, यही कामना हम आपके लिए करते हैं। आपके हर एक सवाल का जवाब आज पंडित जी देंगे। फोन लाइन खुल चुकी है और आपको यह भी बता दें क्योंकि आज करवा चौथ स्पेशल है इसलिए आज हम कोई ब्रेक नहीं लेने जा रहे। ज्यादा से ज्यादा महिलाएं आज हमारे कार्यक्रम में जुड़ पाएं। आपके जीवन में कोई भी संकट, कोई भी दुर्भाग्य, कोई भी किसी भी प्रकार का क्लेश चला आ रहा हो, किसी भी प्रकार की समस्या हो, उसका समाधान न मिल पा रहा हो, आज आप हमें फोन कर सकते हैं क्योंकि हम कोई ब्रेक नहीं ले रहे। इसलिए क्योंकि आज करवा चौथ, आज महिलाओं का दिन है, आज शक्ति का दिन है। तो पंडित जी ने ही कहा कि आज ब्रेक मत लेना, मैं चाहता हूं ज्यादा से ज्यादा महिलाएं हमारे साथ जुड़ें और उनके सवालों का जवाब हम पंडित जी दे पाएं। तो बिल्कुल हम उन्हीं के कहे अनुसार आज ब्रेक नहीं लेने जा रहे। और नंबर नीचे स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, नोट कर लीजिए, 01206652411।
मैं एक एक सवाल आज पंडित जी से लूंगी जो महिलाओं ने भी हमें भेजे हैं, जो करवा चौथ पर विशेषकर जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। लेकिन जब आप आज स्त्रियों का दिन है, आज नारी शक्ति का दिन है, शक्ति की हमेशा चर्चा पंडित जी करते ही हैं। कल के भी कार्यक्रम में जब हम करवा चौथ स्पेशल कर रहे थे पंडित जी, आपने उनकी बात की थी। आज मैं चाहती हूँ कि आप कार्यक्रम की शुरुआत जब करें तो स्त्रियों के लिए किसी एक संदेश के साथ करें, क्योंकि हम बहुत कठिन जीवन जीती हैं। आज तो नारी सशक्त है, कामकाजी भी है, घर भी संभाल रही है, लेकिन आज की नारी को आप अपने माध्यम से क्या संदेश देना चाहेंगे जो इतनी कठिन परिस्थितियों का सामना करती है, 9 मंथ गर्भ में बच्चे को, एक शिशु को पालती है?
देखो, सही बात तो ये है कि भारतवर्ष की बात कर रहा हूँ, जहाँ तक मैंने देखा है, यहाँ स्त्रियाँ अपने लिए जीती ही नहीं हैं। यहाँ स्त्रियाँ परिवार के लिए, समाज के लिए, देश के लिए और ऊंचे आदर्शों के लिए जीती हैं। इसीलिए हमारे मनीषियों ने कहा है कि यत्र पूज्यन्ते नारी रमन्ते तत्र देवता। जिस धरती पर स्त्री जात की पूजा और सम्मान होता है, उस धरती पर दुनिया के सब प्रकार के सुख उपस्थित रहते हैं। समझ लो, जगत जननी जगदम्बा माँ सीता का अपहरण रावण ने किया। रावण के सामने जटायु गिद्ध क्या था?
कुछ नहीं।
कुछ नहीं था। लेकिन जटायु ने देखा कि माँ सीता को रावण अपहृत करके ले जा रहा है। जटायु अपने पूरे वेग के साथ जाकर रावण से लड़ गया और अपने नाखूनों से, पंजों से रावण को लहू लुहान कर दिया। रावण अपनी चंद्रहास तलवार निकाल करके जटायु के सारे पंखों को काट डाला। कोई मुकाबला नहीं था रावण और जटायु का। और घायलावस्था में पड़ा जटायु कराह रहा था। उसी रास्ते से प्रभु निकल रहे थे। उन्होंने देखा, जटायु को गोद में लिया। फिर जटायु ने सारी वृत्तांत बताई कि सीता को लेकर के रावण गया है। और प्रभु ने कहा कि तुम अमर होना चाहो तो मैं तुम्हें अभी वरदान देकर अमर कर देता हूँ, तुम जो चाहो वो दे सकता हूँ। जटायु ने कहा कि जो मुनियों को, ऋषियों को सौभाग्य नहीं प्राप्त होता है, वो आपके सानिध्य में मुझे प्राप्त हो रहा है, तो इससे बड़ा मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे मुक्ति दीजिए। भगवान ने मुक्ति भी दिया और भगवान ने उसका श्राद्ध भी किया। भगवान दशरथ के पुत्र थे। दशरथ की मृत्यु के बाद भगवान वन में थे। भगवान ने दशरथ का श्राद्ध नहीं किया था, लेकिन जटायु गिद्ध उनका भक्त था, इसलिए उसका श्राद्ध किया था।
तो जब भारत की धरती पर सड़ी मांस खाने वाला एक पंछी किसी अबला की इज्जत लूटते हुए नहीं देख सकता है, तो यहाँ पर अन्न खाने वाले लोग जो हैं वो किसी अबला पर अत्याचार होते देख करके कैसे आंखें मूंद लेते हैं। और अगर आंखें मूंद लेते हैं तो निश्चित रूप से वो उस गिद्ध से भी गए गुजरे सड़े मांस खाने वाले लोग हैं जो इस तरह से अपनी आंखें मूंद लेते हैं। हमारे यहाँ का एक ये बहुत बड़ा आदर्श है कि सड़ी मांस खाने वाला जटायु भी सीता के लिए प्राणों की आहुति दे देता है। और हमारे यहाँ सीता का अपहरण होता है और लोग वीडियो बनाने में, लोग उसको मतलब कि रील बनाने में व्यस्त हो जाते हैं और उस रावण से लड़ाई नहीं लड़ते हैं जो मतलब कि किसी सीता को पददलित कर रहा होता है, किसी सीता को अपमानित कर रहा होता है।
कहाँ से कहाँ पहुंच गए हम।
हाँ, तो कहाँ से कहाँ आज हम पहुँच गए। और बता दें, ये कलयुग है। कलयुग का केवल 5124 वर्ष अभी व्यतीत हुआ है। अभी कलयुग जैसे बच्चे नहीं दोनों हाथों दोनों पैरों पे चलते हैं, अभी वो वाली स्थिति में कलयुग है। जिस दिन कलयुग थोड़ा सयाना हो जाएगा और बड़ी स्थिति में आ जाएगा तो बहुत भयावह स्थिति होगी। तो अगर स्त्रियां ना हों तो मैं दावे के साथ कहता हूं, धर्म का लोप होने में क्षण भर नहीं लगेगा। धर्म का लोप होने में क्षण भर नहीं लगेगा। और स्त्रियां जब धार्मिक होती हैं तो दो कुल में उजियारा होता है, एक तो उनका मायके का कुल और दूसरा ससुराल का कुल। एक कथा कई बार मैं अपने दर्शकों को बता चुका हूं, छोटी सी कथा है, सुनो। एक बहुत बड़े पूजा पाठ वाले गृहस्थ आश्रम की लड़की शादी करके एक अमीर परिवार में आई और अमीर परिवार में जब वो आई तो 10-15 दिन बीते होंगे, एक 18 साल का सन्यासी आया और कहा भिक्षाम दे। तो उसने तुरंत मतलब कि चावल थाली में भर करके ले जा करके भिक्षा दिया। और भिक्षा देते ही उस दुल्हन ने पूछा कि आपने जल्दी नहीं कर दी? तो उसने कहा हाँ, डर लग रहा था। तो भिक्षुक बना सन्यासी पूछता है तुम ताज़ा खाती हो कि बासी? तो उसने कहा नहीं, मैं तो बासी खाती हूँ। और उसका ससुर वहीं बैठ के अखबार पढ़ रहा था। वो चश्मा निकाला हाथ से, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई बासी कहने की, हमारे घर में कुत्ता भी बासी खाना नहीं खाता है। उसके बाप को फ़ोन लगाया, तुरंत रिश्तेदारों को फ़ोन लगाया, पूरी पंचायत जुटा लिया कि ये लड़की इतनी झूठी है कि कह रही हमारे यहाँ बासी खाना कुत्ता भी नहीं खाता, ये कह रही बासी खाना खा रही हूँ, ले जाओ अपनी लड़की। तो लड़की को बुलाया गया, क्या बात है? तो उसने कहा कि सच बात यह है कि उस सन्यासी को मैं भिक्षा देने गई थी, तो जब मैंने भिक्षा दिया तो मैंने उससे पूछा कि तुमने जल्दी नहीं कर दी, मतलब सन्यास लेने में तुमने शीघ्रता नहीं कर दी? तो उसने कहा डर लग रहा था, माने मुझे डर था कहीं मेरी शादी विवाह ना हो जाए, इसलिए मैं डर रहा था।
तो उसने मुझसे पूछा कि बासी खा रही हो कि ताज़ा, मतलब रोज़ जो धर्म कर रही हो उसके आधार पर मतलब सुख भोग रही हो कि पुराना जो तुम्हारा संचित है उसके आधार पर सुख भोग रही हो। तो मैंने कहा बासी, इसलिए कि इस घर में ना तो पूजा पाठ होती है, ना तो साधु संतों का सेवा होता है, न इस घर में भगवान को भोग पवाया जाता है, तो ये तो सब बासी है। जितना भी यहाँ धन दौलत है सब प्रारब्ध के अनुसार है। जिस दिन प्रारब्ध समाप्त होगा उस दिन सारी चीज़ें खत्म हो जाएंगी। उनके ससुर लज्जित हो गए और अपनी बहू से हाथ जोड़कर विनती किए और कहे कि हमारे घर को भी आप उस तरह से बनाइए जिस तरह से आप चाहती हैं। तो कहने का मतलब, जब लड़कियां संस्कारित होती हैं तो दो कुल में उजाला होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जय मां विंध्यवासिनी।
इस बेहद खूबसूरत बात के साथ आइए आज हम अब अपनी चर्चा की शुरुआत करते हैं। और आज करवा चौथ के दिन ग्रहों की स्थिति कैसी रहेगी, यह हम सभी के वैवाहिक जीवन और परिवार पर क्या अच्छा या क्या बुरा असर डाल सकती है, यही जान लेते हैं। पहले पंडित जी, ग्रहों की स्थिति क्या कह रही है पंडित जी?
ग्रहा राज्यम प्रयच्छन्तिम ग्रहा राज्यम हरन्ति च ग्रहैर्व्याप्तम मिदं सर्व त्रैलोक्य सचराचरम। विवाह से लेकर के सारे संस्कार मुहूर्तों पर किए जाते हैं और वो मुहूर्त ग्रह स्थिति पर आधारित होते हैं। आज जो करवा चौथ का दिन है 1 नवंबर 2023, आज की ग्रह स्थिति ये है कि चंद्रमा अपनी उच्च राशि वृषभ राशि में मृगशिरा नक्षत्र में स्थित है। वृषभ राशि में चंद्रमा उच्च का होता है और वृषभ राशि का स्वामी शुक्र है, लेकिन मृगशिरा नक्षत्र का स्वामी मंगल है जो चंद्रमा का मित्र है, इसलिए ये शुभकारी है। करवा चौथ पर शनि कुंभ राशि में, राहु मीन राशि में, गुरु मेष राशि में, चंद्रमा वृषभ राशि में, शुक्र सिंह राशि में, केतु कन्या राशि में, मंगल सूर्य और बुध तुला राशि में स्थित हैं। तो शनि के कुंभ राशि में लग्न में होने से दाम्पत्य जीवन पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन में पहले से दिक्कतें हैं तो उनमें भी सुधार आने की संभावना है। राहु मीन राशि के दूसरे भाव में होने से धन संचय में थोड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। दंपत्ति सोच समझकर बोलें, वरना रिश्तों पर इसका बैड इफेक्ट पड़ेगा। तीसरे भाव में मेष राशि का गुरु होने से जीवन साथी की आयु पर शुभ प्रभाव पड़ेगा, सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। इसी तरह से चौथे भाव में वृषभ राशि का चंद्रमा होने के कारण निर्णय लेने की क्षमता बढ़ेगी। जीवन साथी को नए क्षेत्र में कार्य करने का अवसर प्राप्त होगा। सातवें भाव में सिंह राशि का शुक्र होने के कारण विवाह के योग बन सकते हैं। जो लड़कियां अभी अविवाहित हैं, जो लड़के अविवाहित हैं, उनके विवाह के संयोग बन सकते हैं। विवाहित लोगों के जीवन में सुख शांति रहेगी। आठवें भाव में कन्या राशि का केतु होने से योजनाएं बनेंगी। जीवन साथी के साथ अच्छा समय बिताने का अवसर प्राप्त होगा। नौवें भाव में तुला राशि का मंगल, सूर्य और बुध होने के कारण बुधादित्य योग का भी निर्माण हो रहा है। आज यात्रा न करने की सलाह है। पति पत्नी यात्रा से बचें, वरना कष्ट मिल सकता है। ग्रह का गोचर यही कहता है। जय मां विंध्यवासिनी।
अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त जो है पंडित जी, खासकर तो उसी की चर्चा होगी, लेकिन हर एक, मैंने देखा हर एक त्योहार में आप अब करवा चौथ बहुत अलग तरीके से मनाया जाता है।
जी
महिलाएं नाचती हैं, श्रृंगार करती हैं, तैयार होती हैं, बहुत कुछ होता है, भजन भी होता है, लेकिन हर त्योहार में आप एक ऐसा मंत्र ज़रूर बताते हैं जो आप पूरे दिन, वो जो मानस पूजा की आप बात करते हैं, वो करते रहें तो बड़ा लाभकारी होता है। पति पत्नी के बीच अगर रिश्ते ठीक नहीं हैं, थोड़ी बहुत भी दाम्पत्य जीवन में दिक्कतें हैं, दिन भर एक महिला अपने मन में कौन सा मंत्र जाप कर सकती है?
देखो भाई, महिलाओं के लिए तो जो मंत्र आपने कार्यक्रम के शुरुआत में कहा है ना, वही एक ऐसा रामबाण मंत्र है कि अगर उस मंत्र को महिलाएं दिन भर अपने मन में करती रहें तो उन्हें सारी रिद्धि सिद्धि प्राप्त हो जाएगी।
जी हाँ।
देहि सौभाग्यम आरोग्यम देहि में परमं सुखम रूपम देहि जयम देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम आरोग्यम देहि में परमं सुखम रूपम देहि जयम देहि यशो देहि द्विषो जहि। ये एक ऐसा मंत्र है अर्गला स्त्रोत का कि अगर महिलाएं इसको दिन भर गुनगुनाती रहें, श्रृंगार करते समय, साड़ी पहनते समय, सिंदूर लगाते समय, बिंदी लगाते समय, चूड़ियां पहनते समय, अगर इस मंत्र को गुनगुनाते रहें तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ भगवती जगत जननी जगदम्बा की कृपा उनके ऊपर सदैव बनी रहेगी। और जिस तरह से माँ अपने बेटी को हर समय सुरक्षित देखना चाहती है, उसी तरह से जगत जननी जगदम्बा अपने उस बेटी का ख्याल रखेंगी और उसके जीवन की सारी विघ्न बाधाओं का समाधान करेंगी। जय माँ विंध्यवासिनी।
और अब चलिए, अब क्योंकि सबसे ज़्यादा जो महत्व होता है वो शुभ मुहूर्त का होता है किसी भी पूजा में, तो आज करवा चौथ है तो महिलाएं इंतज़ार भी कर रही होंगी इस बात का कि पूजा करने का कौन सा सबसे शुभ मुहूर्त है, ये भी आइए जान लेते हैं आप पंडित जी से। पंडित जी, टाइमिंग सबसे ज़्यादा सूटेबल क्या रहेगी शुभ मुहूर्त?
देखिए, आज करवा चौथ की पूजा का जो मुहूर्त है वो 1 घंटे 18 मिनट का है। करवा चौथ पूजा का मुहूर्त आज शाम 5:36 से 6:54 तक है और आज चंद्रमा का उदय रात 8:15 पर होगा। 8:15 के बाद चंद्रमा को अर्घ भी दिया जाएगा और चांद भी देखा जाएगा। ये बात सभी लोगों को नोट कर लेना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।
अच्छा, चंद्रोदय का जो समय होता है, जैसा पंडित जी ने बताया 8:15 तो बताया, लेकिन अमूमन हर सुहागिन महिला भी ये जानती है कि कब चांद दिखेगा और कब हमारे यहाँ पे चंद्रमा के दर्शन होंगे, जगह जगह के हिसाब से, क्योंकि टाइमिंग जो है वो थोड़ी बदल जाती है। तो अलग अलग शहरों में पंडित जी कब चंद्रोदय है शहरों के हिसाब से, ज़रा अगर वो भी बता दें तो बेहतर होगा।
हाँ, देखिए, आपके शहर में कब चंद्रोदय होगा जान लीजिए। दिल्ली में रात 8:15 पर होगा और जयपुर में 8:06 पर, मुंबई में 8:59 पर, कलकत्ता में 7:46 पर, पटना में 7:51 पर, लखनऊ में 8:05 पर और चंडीगढ़ में 8:10 पर, इंदौर में 8:37 पर, अहमदाबाद में 8:50 पर, देहरादून में 8:06 पर, चेन्नई में रात में 8:43 पर, बेंगलुरु में 8:54 पर, रांची में 7:56 पर और रायपुर में 8:06 पर, शिमला में रात 8:07 पर। तिथि गुणितम रजनी परिमाणम यम रहितम शीत पक्ष विमिश्रम बाण शशांक विभाजित लब्धम प्रतिवासर चंद्रोदय चास्तम। ज्योतिष शास्त्र में बचपन में हम लोगों को सिखाया गया है कि किसी दिन का चंद्रोदय अगर तुम्हें जानना हो या चंद्रास्त जानना हो तो कैसे जानोगे? तो तिथि गुणतम रजनी परिमाणम, जो तिथि हो उसको रात्रिमान से गुणा करना चाहिए। सित तिथि गुणितम रजनी परिमाणम यम रहितम सित पक्ष विमिश्रम, अगर कृष्ण पक्ष हो तो 2 घटा दो, शुक्ल पक्ष हो तो 2 जोड़ दो। बाण शशांक विभाजित लब्धम, बाण शशांक, शशांक और बाण माने 15, 15 से भाग दो। प्रतिवासर चंद्रोदय चास्तम, जो शेष बचे उतने घटी पल। अगर सूर्यो के शुक्ल पक्ष है तो चंद्रोदय, कृष्ण पक्ष है तो चंद्रास्त आप बता सकते हैं। ये सूर्य सिद्धांत का मत है। जय मां विंध्यवासिनी।
और आगे बढ़ने से पहले फोन लाइंस खुली हुई हैं, आप हमें फोन कर सकते हैं। आपको बता दें आज हर एक कॉल अटेंड किया जाएगा, आपके हर एक समस्या का समाधान आज पंडित जी देंगे, क्योंकि हम नॉन स्टॉप बिना ब्रेक के आज पूरा सौभाग्यवती भव यानी करवा चौथ पर विशेष ये कार्यक्रम कर रहे हैं। हमारे साथ सीमा जी दिल्ली से इस वक्त एक कॉलर, सबसे पहली कॉलर जुड़ चुकी हैं। बहुत स्वागत है आपका सीमा जी और आपको हैप्पी करवा चौथ। अपना सवाल पूछिए पंडित जी से।
सीमा दिल्ली से बोल रही हूँ। हमारे दो लड़के दोनों के भविष्य के बारे में जानना चाहती हूँ। बड़ा लड़का शौर्य कुमार, स्थान जन्म स्थान दिल्ली और डेट ऑफ बर्थ 30/5/2005, दिन सोमवार और समय 10:10 रात्रि में। दूसरा लड़का Daksh Kumar, date of birth 27/8/2012 और जन्म 10:10 रात्रि में सोमवार के। और पंडित जी बड़े लड़का 12वीं कर लिया है, वो सीए की तैयारी कर रहा है, क्या उसमें सफलता उसे मिलेगी कि नहीं? और छोटे लड़के के भविष्य के बारे में जानना चाहती हूँ पंडित जी।
देखो बेटा, ऐसा है सीमा, आपने जो प्रश्न किया है, आपके बड़े पुत्र का भाव का स्वामी बुध है, जो सूर्य के साथ इस समय तुला राशि में अपने से पंचम भाव में है। निश्चित रूप से अगर तुम्हारा बेटा सीए की तैयारी कर रहा है तो ये प्रशंसा के योग्य है और बिना विलंब किए उसकी सीए की पढ़ाई पूरी हो जाएगी। बस आपको एक काम करना है, आज उससे आग्रह करिए कि वो गणेश चालीसा का पाठ शुरू कर दे। आज गणेश चतुर्थी है, आज से अगर वो गणेश चालीसा का पाठ करना शुरू कर देगा, गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करना शुरू कर देगा, तो आप विश्वास करिए कभी एग्जामिनेशन में वो फेल नहीं होगा और बहुत कम उम्र में वो सीए बन जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। छोटे बेटे के बारे में जो आपका प्रश्न है उस विषय में तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि उसको आप इंटीरियर डिजाइनिंग या फिर उसको ऐसा कोई कोर्स कराइए जो क्रियात्मक हो, जो मतलब कि केवल एजुकेशन से संबंधित ना हो, जो कुछ टेक्निकल हो। तो आर्किटेक्ट का भी पढ़ाई आप उसे करा सकती हैं। आर्किटेक्ट की पढ़ाई कराने पर उसका भविष्य बहुत अच्छा रहेगा। तो निश्चित रूप से उसको तकनीकी शिक्षा देने के बाद आपको उसके भविष्य को लेकर कोई चिंता नहीं रहेगी। हाँ, माँ होने के नाते एक बात जरूर आपसे कहना चाहूँगा, क्योंकि आपके पुत्र भाव का स्वामी बुध नीच के सूर्य और केतु के साथ है, तो आपको चाहिए कि आप भगवान विष्णु के मंदिर में चने की दाल और गुड़ और एक दर्जन केला और पीला कपड़ा, ये हो सके तो बृहस्पतिवार को एक बार दान कर दीजिए। इससे निश्चित रूप से आपके बच्चों का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। जय मां विंध्यवासिनी।
और चलिए अब राशि अनुसार भी आज आपको हम जानकारी देने की उम्मीद के साथ आए हैं, पंडित जी से जुड़े हैं। यानी राशि अनुसार पंडित जी आज आपको बताने वाले हैं पति के साथ आप कौन सा उपाय कर सकती हैं जिससे आज न सिर्फ आपका करवा चौथ शुभ हो बल्कि आने वाला हर एक पल शुभता की ओर ले जाए आपको। तो सबसे पहले मेष राशि के जातकों की बात कर लेते हैं। करवा चौथ पर अखंड सौभाग्य और वैवाहिक सुख पाने के लिए मेष राशि की महिलाएं अपने पति के साथ कौन से उपाय करें? पंडित जी सबसे पहले मेष राशि।
देखिए, मेष राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि आज करवा चौथ पर मेष राशि की जो महिलाएं हैं अपने पति के साथ सिंदूरी रंग के गणेश जी की आराधना करें। 11 दुर्वा हल्दी के जल में डालकर ओम गंग गणपतये नमः बारी बारी से बोलते हुए गणेश जी को समर्पित करें और दुर्वा का जो जल है दुर्वा से अपने कमरों में भी थोड़ा सा छिड़क सकते हैं। मेष राशि के पति या पत्नी अपने वैवाहिक जीवन को सुखी बनाने के लिए गाय और पंछियों को देसी घी में चावल पका करके खिलाएं। गाय को 1.25 महीने तक हर दिन दोनों हाथों से रोटी खिलाएं। बुजुर्ग महिलाओं को साड़ियां दे करके आशीर्वाद लें। इससे आपके जीवन से सभी कष्ट दूर होंगे और धन धान्य की प्राप्ति होगी और आपका वैवाहिक जीवन आनंदमय व्यतीत होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
और वृषभ राशि के जातकों की बात करने से पहले हमारे साथ एक और कॉलर मोहिनी जी इस वक्त जुड़ चुकी हैं। मोहिनी जी कहाँ से बोल रही हैं आप? पहले तो जगह बता दीजिए और आपको बहुत शुभकामनाएं करवा चौथ की। सवाल भी पूछिए पंडित जी से।
महाराष्ट्र से बोल रहे हैं हम।
अच्छा, अपना सवाल पूछिए।
प्रणाम पंडित जी। पंडित जी प्रणाम।
हाँ, सुखी रहो बेटा।
मेरी जन्म तिथि है 8/9/1996, सुबह 9:30 बजे जन्म। मेरी सेहत ठीक नहीं रहती है और मेरी डिलीवरी हुई है 6/5/2023 को। उसके बाद से मेरे मतलब इतनी तबीयत खराब हो गई थी कि मुझे ही पता नहीं चल रहा था कि मैं क्या हो रहा है।
देखो, तुम्हारे शरीर भाव का स्वामी जो है वो तो सूर्य है, लेकिन जो तुम्हारे रोग भाव का स्वामी है वो शनि है।
और
लग्न को पूर्ण दृष्टि से देख रहा है। तुम जब गर्भावस्था में थी तभी से तुम्हारे शरीर में बीमारियों ने मतलब कि डेरा डाल रखा है और अब जो है नसों से जुड़ी हुई समस्या हो रही है और शरीर थोड़ा सा हर समय गर्म रहता है। तो ऐसी स्थिति में बेटा आपको मैं एक ब्रह्मास्त्र उपाय बताता हूँ। आप एक स्टील के कटोरे में सरसों का तेल शनिवार को भर करके उसमें अपनी परछाई देख करके उस सरसों के तेल को आप दान कर दीजिए। ये उपाय आप 2-4 शनिवार करिए, निश्चित रूप से थोड़ी सी भी दवा करने पर आपका रोग ठीक हो जाएगा और आपका जीवन मंगलमय रहेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है।
तो आप भी हमें फोन कर सकती हैं, आज आपका इंतजार खत्म होगा। फोन लाइंस लगातार नीचे फ्लैश भी हो रही है, नोट कीजिए और अपनी हर एक समस्या का समाधान, अगर आपके दाम्पत्य जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या है उसका समाधान आज आपको मिल पाए, हमारी यही कोशिश होगी करवा चौथ के इस विशेष दिन पर। और अब बढ़ते हैं आगे। आज करवा चौथ पर अखंड सौभाग्य के साथ हर काम में सफलता पाने के लिए वृषभ राशि की महिलाएं अपने पति के साथ कौन से उपाय करें, पंडित जी से जान लेते हैं। पंडित जी, वृषभ राशि के लिए क्या बताएंगे?
देखिए, इस करवा चौथ पर वृषभ राशि के जातकों का जो ट्रांजिट है जरा बता दूं। आपके राशि में चंद्रदेव अपनी उच्च राशि में विराजमान हैं और आपके सुख स्थान पर शुक्र है और आपके दाम्पत्य भाव का स्वामी मंगल छठे स्थान में है, लेकिन उसकी पूरी दृष्टि आपके राशि पर है। तो आज करवा चौथ पर वृषभ राशि की महिलाएं अपने पति के साथ दुधिया रंग के श्री गणेश की पूजा आराधना करें। श्री गणेश को सफ़ेद फूल पर इत्र लगाकर नौ दुर्वा के साथ अर्पित करें और अपने माथे पर कुमकुम का तिलक जरूर लगाएं। लाल रुमाल में एक मुट्ठी सौंफ बांधकर अपने कमरे में रखें और हनुमान मंदिर में लाल चंदन चढ़ाएं। इससे आपकी सभी कार्यों में सफलता और सिद्धि प्राप्त होगी। अगर हनुमान मंदिर आप नहीं जा सकती हैं तो आपको अपने पति देव को हनुमान मंदिर भेज करके लड्डू, तुलसी का पत्ता और लाल चंदन की लकड़ी, इतने वस्तुएं समर्पित करवाना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।
और अगर आप मिथुन राशि के जातक हैं तो अब बात आपकी कर लेते हैं करवा चौथ पर अखंड सौभाग्य के साथ अपनी जोड़ी का मंगल ही मंगल करने के लिए मिथुन राशि की महिलाएं अपने पति के साथ आज कौन से उपाय आजमा सकती हैं पंडित जी?
देखिए, मिथुन राशि के महिलाओं को बताना चाहूँगा कि आज आपका ट्रांजिट ये कह रहा है, आपका ग्रह गोचर ये कह रहा है कि आपका राशि स्वामी बुध इस समय सूर्य के साथ और वो अस्त हुआ पंचम भाव में है और आपके पति भाव का स्वामी बृहस्पति वो मेष राशि में है। ऐसे में कहना ये चाहूँगा कि आज मिथुन राशि की महिलाएं अपने पति के साथ हरे रंग की गणेश प्रतिमा घर लाकर उनकी पूजा करें। दुर्वा की माला बनाकर ओम श्रीम गंगणाधिपतये नमः इस मंत्र का जप करते हुए भगवान गणेश को अर्पित करें। इसके साथ इनको गुड़ का भोग भी लगाएं। मिथुन राशि वाले पति या पत्नी अपने वैवाहिक जीवन को सुखी बनाने के लिए अपने माथे पर चंदन या केसर का तिलक लगाएं। तुलसी के पौधे में एक लौंग और एक इलायची डाल करके घी का दिया जलाएं। जय मां विंध्यवासिनी।
और आगे बढ़ने से पहले हम कर्क राशि के जातकों की चर्चा करें और आज मीन राशि तक के जातकों को आपकी राशि अनुसार ही पंडित जी बताने वाले हैं करवा चौथ पे और शुभता पाने का तरीका और आपका दाम्पत्य जीवन खूब खुशहाल रहे इसके लिए क्या विशेष उपाय आज आप कर सकती हैं। और नॉन स्टॉप तो नॉन स्टॉप बिना ब्रेक के, यानी कि आज है करवा चौथ स्पेशल सौभाग्यवती भव आप देख रहे हैं। आप हमें फोन कर सकते हैं, नीचे नंबर स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहा है, नोट कीजिए, उस नंबर पर कॉल कीजिए, अपनी समस्या का समाधान पाइए। आगे कर्क राशि के जातकों की बात करने से पहले पंडित जी एक सवाल है, और अमूमन ये सुना गया है कि अगर राधा कृष्ण की प्रतिमा या उनका फोटो फ्रेम अपने बेडरूम में अगर लगाया जाता है तो पति पत्नी के बीच बड़ा सामंजस्य रहता है, ऐसा होता है क्या?
एकदम सत्य कह रही हो, एकदम 100% सत्य कह रही हो, जगत का तत्व कह रही हो।
अच्छा,
मतलब लाडली जी और श्री राधा वल्लभ,
हाँ,
ये इनकी छाया, इनका स्मरण, देखो मेरे शरीर में रोमांच हो गया, सारे रोए खड़े हो गए जी।
रोंगटे खड़े हो गए। हाँ,
इनकी छाया, इनका चित्र और इनका विग्रह जहाँ रहेगा वहाँ कभी कुमत प्रवेश ही नहीं कर सकती।
हम्म
और जानती हो, वृंदावन की मिट्टी पर ब्रजवासियों के बीच में कभी कलयुग प्रवेश नहीं कर सकता है, ऐसा कलयुग ने वचन दिया है। वृंदावन की धरती पर कलयुग प्रवेश नहीं कर सकता। कलयुग कहता है कि मैं 5 जगह पे रहूंगा, राजा परीक्षित ने मुझे जगह दिया है, मांस मदिरा के स्थान पे रहूंगा, शराब पीने के स्थान पे रहूंगा, जुआ खेलने के स्थान पे रहूंगा, व्यभिचार करने के स्थान पे रहूंगा और सोना चोरी और सोना संग्रह करने वालों के ऊपर रहूंगा। 5 जगह कलयुग कहता है रहूंगा, लेकिन वृंदावन कभी भूल के नहीं जाऊंगा। क्योंकि वृंदावन जो है, गोपियां कहाँ पढ़ी लिखी? गोपियां कुछ पढ़ी लिखी थी क्या? नहीं। लेकिन गोपियों जैसा संत कोई हुआ नहीं। वो घर गोबर से अपना घर भी लीप रही हैं, तब भी कान्हा कान्हा कान्हा। दही का मक्खन बना रही हैं, तब भी कान्हा कान्हा कान्हा। कान है कि प्राण है, प्राण है कि कान है, समझ में ही नहीं आता है।
हम्म
तो राधा कृष्ण की मूर्ति, कुछ मूर्ख ये कह देते हैं, मुझे कहना नहीं चाहिए, कि राधा और कृष्ण का तो विवाह ही नहीं हुआ था,
हम्म
ये तो दोनों प्रेमी थे।
हम्म
अरे मैं उनसे पूछना चाहता हूं, तूने ज्ञान किस चीज का किया है? तू ब्रह्म वैवर्त पुराण पढ़ ले और पढ़ ले कि भांडीर वन में राधा कृष्ण का विवाह हुआ था। ये मैं दावे के साथ कहता हूं, इसका प्रमाण दूंगा। ब्रह्म वैवर्त पुराण को पढ़ोगे तो वहां पे भांडीर वन में राधा कृष्ण का विवाह हुआ था।
और किसको किसको गोकुल में बरसाने में आकर के पैदा होना है, किस नाम से पैदा होना है, ये श्री कृष्ण ने ब्रह्मा को बुला करके गोलोक में समझाया था। उसी आधार पर लोगों ने आकर के यहाँ उसी उसी नाम से जन्म लिया, चाहे वो श्री दामा हो, चाहे वो राधा रानी हो।
ये पहली बार, क्योंकि बहुत से दर्शकों के लिए पहली बार ये सुन रहे हैं।
ऐसा है ना, कोई अध्ययन तो करना नहीं चाहता है, कोई अपने शास्त्रों का अवलोकन तो करना नहीं चाहता है। हमारे 18 महापुराण हैं, इतने उपनिषद हैं, 4 वेद हैं। अगर आप उनका ज्ञान करके कोई बात बोलें तब तो बात समझ में आती है। यहाँ तो यही कह देंगे, अरे वो तो प्रेमी प्रेमिका थे राधा कृष्ण। अरे राधा की पूजा कृष्ण ने कितनी बार की है, मैं शास्त्रों में उदाहरण दे सकता हूं जिसकी कोई अंत नहीं है। देवी भागवत के नवम स्कंध में 49वें और 50वें अध्याय पर जो लिखा हुआ है वो ये कि श्री कृष्ण की प्राण स्वरूपा देवी जो हैं वो राधा हैं, और श्री कृष्ण की बुद्धि स्वरूपा देवी जो हैं वो दुर्गा हैं। राधा का मंत्र है श्रीम राधाय श्री राधाय स्वाहा। और जब इसमें काम बीज जोड़ दिया, माया बीज जोड़ दिया जाता है, ह्री जोड़ दिया जाता है, ह्रीम जोड़ दिया जाता है, तो ये हो जाता है ह्रीम श्री राधाय स्वाहा। ये वाक्षा कल्पतरु मंत्र है, वाक्षा चिंतामणि मंत्र है। इस मंत्र का जप करने वाला असंभव से असंभव कार्यों को भी सिद्ध कर लेता है। और उसी तरह से नवदुर्गा के जो मंत्र हैं, ऐं ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे, ये 9 अक्षर का जो मंत्र है ये भगवान कृष्ण की बुद्धि स्वरूपा देवी दुर्गा का मंत्र है। इस मंत्र से भी इस कलिकाल में असंभव से असंभव परिस्थितियों को टाला जा सकता है। तो राधा कृष्ण की मूर्ति सुंदर बनवा करके और अपने बेडरूम में अगर लगा लिया जाए तो आप ये मान के चलो कि कभी भी आपके दाम्पत्य जीवन में खटास नहीं आएगी।
फोटो भी।
और दूसरे देवी देवताओं का चित्र आप अपने बेडरूम में लगा भी नहीं सकते हैं, ये भी बात सत्य है।
अच्छा,
हाँ, क्यों? क्योंकि प्रभु तो हर जगह रहते हैं, कोई ऐसा कण नहीं। अणोरणीयान, वेदांत का एक सूत्र है अणोरणीयान, जो अणु में भी व्याप्त है और जो संपूर्ण ब्रह्मांड को अपने एक रोमकूप में धारण किए हुए है, वो है कृष्ण। तो हम कृष्ण का चित्र भले ना लगाएं, लेकिन कृष्ण तो बेडरूम में भी विद्यमान है। वो तो बाथरूम में भी आप क्या कर रहे हैं, आपकी गतिविधियों का उनका कैमरा देख रहा होता है। तो अगर राधा कृष्ण का चित्र अपने बेडरूम में लगा लें तो निश्चित रूप से आपके दाम्पत्य जीवन में आने वाला खलल ठीक हो जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है।
और किसी देवता का चित्र या फिर विग्रह नहीं रखना चाहिए।
नहीं लगाना चाहिए, नहीं रखना चाहिए।
और किस दिशा में अगर चित्र लगाएं पंडित जी राधा कृष्ण?
देखो, चित्र लगाना चाहिए राधा कृष्ण का पूरब की दीवार पर, पूरब की दीवार पर या उत्तर की दीवार पर लगाना चाहिए, ताकि उसका दर्शन हर समय होता रहे। और बेडरूम में कोशिश करें कि आपका सिरहाना दक्षिण तरफ रहे, अगर सिरहाना दक्षिण तरफ नहीं है तो सिरहाना पूर्व तरफ रहे।
अच्छा, सामने।
उत्तर और पश्चिम में कभी सिरहाना करके ना सोएं, नहीं तो रोग और बीमारियों से कभी आपका पीछा नहीं छूटेगा। ये हर व्यक्ति के लिए और हर राशि के लोगों के लिए जानकारी आवश्यक है।
बहुत उत्तम जानकारी आपने पंडित जी दी है।
जी
लेकिन अब क्योंकि हम राशि अनुसार भी चर्चा कर रहे हैं, तो आज करवा चौथ पर अखंड सौभाग्य के साथ अपनी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए कर्क राशि की महिलाएं अपने पति के साथ आज कौन से उपाय आजमा सकती हैं, करना चाहिए आपको? पंडित जी, कर्क राशि।
देखिए, आज करवा चौथ है और कर्क राशि का ट्रांजिट बताऊं। कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा अपनी उच्च राशि में वृषभ राशि में गोचर कर रहा है। धन के स्थान पर शुक्र की स्थिति है और सुख के स्थान पर सूर्य, मंगल, बुध और केतु हैं। कुल मिलाकर ये कहना चाहता हूं कि कर्क राशि की महिलाएं अपने पति के साथ सफ़ेद रंग के गणेश जी की मूर्ति अपने घर लाएं, उनकी आराधना करें और सफ़ेद मंदार के फूलों की माला के साथ दुर्वा की जड़ बांधकर भगवान गणेश को अर्पित करें। इसके साथ ही कर्क राशि वाले पति या पत्नी अपने वैवाहिक जीवन को सुखी बनाने के लिए 7 शनिवार पीपल के पेड़ में तिल के तेल का दिया जलाएं और एक बांस की बांसुरी और 800 ग्राम चीनी कृष्ण मंदिर में ले जाकर के समर्पित करें। जिन्हें संतान नहीं हो रहा है वो अगर चांदी की बांसुरी 8 अंगुल की बनवा करके माखन मिश्री के साथ आज कृष्ण मंदिर में देंगी तो निश्चित रूप से एक वर्ष के अंदर उन्हें दिव्य तेजस्वी संतान की प्राप्ति प्रभु श्री कृष्ण की कृपा से जरूर होगी। जय मां विंध्यवासिनी।
तो आज आपको भी मिलेगा सौभाग्यवती भवः का महावरदान। कैसे? हर एक उपाय आज पंडित जी आपको बता रहे हैं। बहुत गौर से, बहुत ध्यान से आज के उपाय देखिएगा और पूरा Kaalchakra जरूर देखिए। हमारे साथ आगे बढ़ने से पहले एक कॉलर इस वक्त पंपा जी हैं कोलकाता से। बहुत स्वागत है आपका Kaalchakra में, अपना प्रश्न पूछिए।
नमस्कार पंडित जी।
हाँ, सदा सुखी रहो।
पंडित जी, मुझे अपने पति के बारे में और मेरे दो भाई के बारे में पूछना है। तो मेरे पति का जन्म है 1971 सवेरे के 4:30 बजे कलकत्ता में। उनके नौकरी में बहुत परेशानी आ रहे हैं, अभी तो वो हमारे साथ रह भी नहीं पा रहे और बाहर बहुत सारे पैसे फंसे हुए हैं पंडित जी। वो कब तक वापस आएंगे और उसकी नौकरी में कब तक प्रमोशन वगैरह होंगे?
देखिए, अभी आपके पति का समय जो है पिछले 1.5 साल से बिल्कुल ठीक नहीं चल रहा है और जहाँ तक मैं समझता हूँ कि 28 अप्रैल तक अभी इनके जीवन में संघर्ष की स्थिति बनी हुई है।
एक
एक तो घर से इनको दूर रहना पड़ रहा है, दूसरे इनकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, अपनी जिम्मेदारियों का ठीक ढंग से निर्वहन भी नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन 28 अप्रैल 2024 के बाद निश्चित रूप से इनके कार्य में भी सुधार होगा और इनका स्थान परिवर्तन भी होगा और ये अपने जिम्मेदारियों को ठीक से पूरा कर पाएंगे। लेकिन आप इनकी धर्मपत्नी हैं, आपका फर्ज होता है कि इनके किस्मत में आप चार चांद लगाएं। इसके लिए आपको चाहिए कि आप रोज़ सुबह शाम श्री सूक्त और कनक धारा स्त्रोत का पाठ करें, स्फटिक के श्री यंत्र की पूजा करें, दक्षिणावर्ती शंख से अभिषेक करें। और अगर ये सब चीज़ें आपको नहीं आती हैं, किसी विद्वान को बुला करके एक दो दिन इसको समझ लें। आप अगर पूजा आराधना करना शुरू करेंगी, श्री सूक्त कनक धारा स्त्रोत का रोज पाठ करेंगी, तो इससे आपके पति के पुरुषार्थ में वृद्धि होगी। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब चलिए बढ़ते हैं आगे और फिर से बता दूं आपको, आज हम नॉन स्टॉप ये कार्यक्रम करवा चौथ स्पेशल सौभाग्यवती भवः कर रहे हैं, यानी बिना ब्रेक के। कारण ये कि आज क्योंकि नारियों का दिन है, आज अगर आपके जीवन में कोई भी समस्या है, आज तक अगर आपका फ़ोन नहीं लग पाया है Kaalchakra में, तो आज का दिन आप ही के लिए है। आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। नंबर कौन सा है नीचे स्क्रीन पर बीच बीच में फ्लैश भी हो रहा है, उस नंबर को नोट कीजिए, उसी नंबर पर आपको फ़ोन करना है। पंडित जी आपकी हर एक समस्या का समाधान जो आपके दाम्पत्य जीवन से जुड़ा हुआ है आज आपको दे रहे हैं। और अब बढ़ते हैं आगे। आज का चांद, आज की पूजा, आज किए जाने वाले उपाय आपके लिए बेहद खास होने वाले हैं, तो इस मौके को बिल्कुल मत गवाइए, देखते रहिए करवा चौथ स्पेशल Kaalchakra. और अब सिंह राशि की महिलाओं के बारे में बात करते हैं। आज करवा चौथ पर अखंड सौभाग्य के साथ पति और परिवार की तरक्की, क्योंकि दोनों ही महिलाओं से जुड़ी हुई है पंडित जी, इस कामना के लिए क्या करें सिंह राशि की महिलाएं?
देखिए, सिंह राशि की महिलाओं को बताना चाहूँगा कि आपका ग्रहगोचर ये है कि आपके राशि में शुक्र है इस समय वर्तमान में आज, और आपके पराक्रम के स्थान में आपका राशि स्वामी सूर्य इस समय नीच राशि में है। तो ध्यान रखिएगा, गणेश जी को लाइएगा जरूर, लेकिन मैरून रंग के गणेश जी हों और उन्हीं की पूजा करिएगा। 21 दुर्वा कुमकुम में भिगो करके गणेश जी को अर्पित करिएगा। गुड़ की 11 डली भगवान गणेश को भोग लगाइएगा। और सिंह राशि के पति या पत्नी अपने वैवाहिक जीवन को सुखी बनाने के लिए शनिवार को राधा कृष्ण मंदिर में एक तुलसी का पौधा जरूर लगा दें। लगातार 8 शनिवार को गुलाब की धूप राधा कृष्ण मंदिर में जलाएं, इससे भी आपका भाग्योदय होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
तो आज करवा चौथ पर अखंड सौभाग्य के साथ पति और परिवार की तरक्की की कामना के लिए अब कन्या राशि के जातकों की भी बात कर लेते हैं, खासकर महिलाओं की बात करते हैं। अपने पति के साथ आप कौन से उपाय कर सकती हैं पंडित जी?
देखिए, कन्या राशि की महिलाओं से कहना चाहूँगा कि आपका ग्रह गोचर ये है कि आपके धन स्थान में सूर्य, मंगल, बुध और केतु की स्थिति है और सूर्य नीच राशि का है और आपके पति भाव का स्वामी बृहस्पति है जो आपके स्वामी बुध से परस्पर सप्तम है। मतलब अगर आप हरे रंग के गणेश जी की प्रतिमा ले आएं और उसकी पूजा करें तो आपके जीवन में आ रही तमाम परेशानियां अपने आप ठीक हो जाएंगी। हरी मूंग की दाल एक मुट्ठी और गुड़, ये आप भगवान गणेश को अर्पित करें। श्री वक्रतुंडाय नमः इस मंत्र का 108 बार जप करें और आपके पति को हर दिशा में सफलता प्राप्त होगी। कन्या राशि वाले पति या पत्नी अपने वैवाहिक जीवन को सुखी बनाने के लिए एक लाल चंदन का टुकड़ा अपनी अलमारी में रखें। लक्ष्मी नारायण मंदिर में एक घी का दिया जलाएं। जोड़े से एकादशी का व्रत करें। लेकिन अब मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर अभी आपकी सामर्थ्य हो एकादशी जैसा कठिन व्रत करने का तभी करें, अगर ना संभव हो तो ना करें। एकादशी का व्रत महिलाएं बिना अपने पति के आज्ञा से ना करें। एकादशी का व्रत शुरू करने के पहले महिलाओं को अपने पति से आज्ञा लेनी चाहिए। उसका विधान ये है कि एक तांबे के लोटे में जल लेकर के पति के पास खड़े होकर के कहना चाहिए कि मैं एकादशी का व्रत कर रही हूँ, इसके लिए आज्ञा दीजिए। जब वो आज्ञा दे दें तो लोटे का पानी लेकर के गाय के पास जाना चाहिए और गाय की सींग पर वो जल छिड़कना चाहिए। थोड़ा सा हल्दी गाय के ऊपर डालना चाहिए और गाय को गुड़ खिलाना चाहिए और बस व्रत शुरू कर दीजिए। इसके बाद आपकी सारी मनोकामना ये जन्म अगला जन्म दोनों सिद्ध हो जाएगा। और जिंदे जी तो आप राज भोगेंगे ही, और मृत्यु के समय भी भगवान के पार्षद आपको आकर के विमान से लेकर के जाएंगे। लेकिन जो महिलाएं बिना पति के आज्ञा के एकादशी का व्रत करने लगती हैं तो भाई अग्नि पुराण में लिखा हुआ है, मैं नहीं कह रहा हूँ, अग्नि पुराण में लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं कि वो महिलाएं अपने पति की आयु का नाश करती हैं। इसलिए मैं अपने दर्शकों को सावधान करना चाहता हूँ कि बिना पति के आज्ञा के एकादशी का व्रत न किया जाए। जय मां विंध्यवासिनी।
हमारे साथ एक और कॉलर इस वक्त नीता जी बेंगलुरु से जुड़ी हुई हैं। स्वागत है आपका नीता जी, अपना प्रश्न पूछिए पंडित जी से।
प्रणाम पंडित जी।
हाँ, सदा सुखी रहिए।
पंडित जी, मेरा बेटा का प्रश्न है शादी के लिए। उसका जन्म है 14 अक्टूबर 1993, 10 हिमांशु।
नाम क्या है बेटे का? हिमांशु।
हाँ, 14 अक्टूबर 1993, 10:50, भागलपुर।
और मेरा भी स्वास्थ्य नहीं सही रहता, उसका पिता भी नहीं है पंडित जी, बहुत चिंता होता है। शादी कब होगा? आप उपाय बताए थे कि 19 दिया वाला तो किए थे पंडित जी, 6 महीना हो गया किए हुए।
देखो, इसके विवाह का योग तो बना हुआ है, ज़्यादा विलंब की स्थिति मुझे दिखाई नहीं देती है। मुझे ये दिखाई दे रहा है कि 2024 में अप्रैल मई तक इसका शादी होने का पूरा पूरा योग बना हुआ है। लेकिन जहाँ तक तुम्हारे स्वास्थ्य का प्रश्न है तो तुम्हारे स्वास्थ्य में तो बहुत खराबी है। एक तो हड्डियों का रोग है, स्नायु तंत्रों में खिंचाव है, शरीर में दर्द की स्थिति रहती है, बहुत ज़्यादा तनाव हर समय रहता है, हंस नहीं पाती हो, खुश नहीं रह पाती हो, ये सारी बातें तुम्हारे साथ हैं। मैं तुम्हें एक राय दूंगा कि रोज़ सुबह सूर्योदय के पहले नहा करके तैयार हो जाओ और सूर्य को जल दो, और सूर्य को जल देने के बाद अपने घर में आकर के बैठ करके अपने पूजा स्थान में जो पूजा नित्य करती हो वो पूजा करो, और पूजा के साथ साथ आधे घंटे तक बोल बोल करके सीताराम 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 आधे घंटे करो। जब जिस दिन आपके जिह्वा पर, जिस दिन आपके जिह्वा पर ये सीताराम शब्द चढ़ जाएगा, उसके बाद से आपके ज़िंदगी की सारी मुश्किलें आसान हो जाएंगी और आप सुखपूर्वक जीवन जीने लगेंगी। लेकिन इसका चमत्कार देखने में कम से कम 6 महीने 8 महीने का समय लगेगा। ऐसा नहीं कि आपने 2 दिन सीताराम किया और तीसरे दिन सर दर्द हो गया तो आपने कहा अरे ये तो नुकसान कर रहा है, ये तो सूट ही नहीं कर रहा है। ऐसा कुछ मत सोचिएगा। निस्वार्थ भाव से 6-8 महीने सुबह शाम आधे आधे घंटे सीताराम करें और एकदम ध्यान मग्न होकर के करें, इसका लाभ आपको मिलेगा। जय मां विंध्यवासिनी।
अब तुला राशि के जातकों की बात करने से पहले थोड़ा सा पंडित जी, क्योंकि आपने जो अभी जिक्र किया उसको मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाना चाहती हूँ आज, क्योंकि अब वो स्वामी वाला कॉन्सेप्ट नहीं रह गया। माफी के साथ आप आज्ञा लीजिए पहले पति से। एक जो परेशानी सबसे ज्यादा पुरुषों को होती है आज के दौर में, क्योंकि एज गैप बहुत ज्यादा नहीं रह गया है, तो वैसा नहीं है पति पत्नी के बीच वो स्वामी वाला कॉन्सेप्ट बचा नहीं रह गया है कि परमेश्वर हैं वो वाले एक। और पुरुषों की सबसे बड़ी शिकायत ये रहती है कि महिला इज्जत नहीं करती, जिससे सबसे ज्यादा तनाव होता है पति पत्नी के बीच।
देखो मैं इस
एक और चीज जोड़ दूं जो आपने अभी बताया कि वो लिखा हुआ है पुराण में, तो वो तो किसी पुरुष ने ही लिखा होगा कि किन्होंने लिखा वो, मतलब ये बनाने वाले, इसको गढ़ने वाले, या यही परंपरा होनी चाहिए, ये किनके द्वारा कहा गया?
देखो ऐसा है बेटा, पहली बात तो ये जान लो कि हमारे यहाँ वेद जो है वो अपौरुषेय माने गए हैं और चारों वेद ब्रह्मा के मुख से प्रकट हुए हैं, इनको किसी ने लिखा नहीं है।
अच्छा,
इन वेदों का विभाजन कृष्ण द्वैपायन ने जरूर किया है। इसको ऋग, यजु, साम और अथर्ववेद के रूप में इसका वर्गीकरण किया है, लेकिन इसमें किसी ने कुछ लिखा है ऐसा कुछ भी नहीं है।
ऐसा कुछ भी नहीं है किसी ने कुछ लिखा है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
फिर
और वेदों के रचयिता तो ब्रह्मा जी हैं। 18 महापुराणों के रचयिता एकमात्र वेदव्यास हैं, ठीक है। और इसी तरह से हमारे अनगणित उपनिषद हैं, हमारे 6 शास्त्र हैं। अगर आप ये कहोगी कि महिलाओं ने शास्त्र की रचना नहीं की, पुरुषों ने शास्त्र की रचना करके अपने पक्ष में रचना कर लिया, तो मैं पूछना चाहता हूँ, देवी भागवत में श्रीमद् देवी भागवत को वेदव्यास ने लिखा, और उन्होंने क्यों लिखा कि जगत जननी जगदम्बा ही वो आधार हैं जिसका अवलंबन ब्रह्मा विष्णु महेश करते हैं।
क्योंकि अभी यही जी।
ब्रह्मा विष्णु महेश जिनका नख नाखून देख करके सृष्टि और संहार का क्रम शुरू करते हैं। क्यों लिखा गया देवी भागवत में कि देवी ही सबसे प्रमुख है, ये ब्रह्मा विष्णु महेश की अधिष्ठात्री है। प्रलय काल होने के बाद भी वो अपने मणिपुर द्वीप में निवास करती है और ब्रह्मा विष्णु महेश वहाँ बालक के रूप में, कन्या के रूप में निवास करते हैं। फिर ऐसा क्यों लिखा गया? फिर इतनी नारी को इतनी महत्ता क्यों दी गई? ऐसा नहीं है। अनुसुईया ने कहा है सीता जी से कि मातु पिता भ्राता हितकारी, मित प्रद सुन सब राजकुमारी, अमित दानि भरता वैदेही, अधम सो नारी जो सेवन तेही, जग पतिव्रता चार विधि अहई, वेद पुराण श्रुति अस कहई, उत्तम के अस बस मन माही, सपने हुआन पुरुष जग नाही, मध्यम परपति देखई कैसे, भ्राता पिता पुत्र निज जैसे, धर्म विचार समझ कुल रही, सोई निकृष्ट त्रिश्रुति अस कहई, बिनु अवसर भय ते रह जोई, तुलसी नारी अधम जग सोई, और पति प्रतिकूल जन्म जह जाई, विधवा होई पाई तरुणाई। तो कहने का मतलब अनसुईया के पदगहि सीता, मिली बहोरी सुशील विनीता, ऋष पत्नी के सुख अधिकाई, आशीष दे निकट बैठाई। तो अनसुईया माता ने सीता जी को ये उपदेश किया है।
वाह,
तो आज पश्चिमी सभ्यता का अनुकरण करके जो बातें कही जा रही हैं, ठीक है, मैं उस बात को स्वीकार करता हूँ, शक्ति के बिना कोई चीज संभव नहीं है।
हाँ,
लेकिन
आप ये भी जानते होंगे कि आजकल के युवाओं के मन में ये है, जितनी स्त्रियां हैं जिनके बीच में बहुत एज गैप नहीं है, पहले एक सिर्फ अगर एक ही हम स्टेप आगे जाएं हमारे माता पिता और अब की जो महिलाएं हैं, लड़कियां हैं खासकर, तो उनके बीच ये है, ये सवाल है, आप भी ये बखूबी जानते हो और आप सब साइंटिफिक एक जो होता है उस कसौटी पर कस के उन सवालों का जवाब देते हैं। और जब हम ये करते हैं तो देश के लिए आप जैसे कहते हैं ना कि हर बार
अच्छा बेटा, एक बात का मुझे जवाब दो, एक बात का जवाब दो, मतलब किस पुरुष ने ये मतलब कि रामायण, महाभारत या सृष्टि की रचना में ये लिख दिया कि स्त्री के ही उदर से बच्चे का जन्म होगा, पुत्र के उदर से नहीं जन्म होगा?
ये तो निर्माण है, इसी प्रकार का निर्माण,
नहीं, क्यों ऐसा ही निर्माण हुआ? क्यों स्त्री को ही ये सजा दी गई?
शरीर ही ऐसा बना है।
हर बच्चा पैदा होने में स्त्री का नया जीवन होता है, क्यों स्त्री के साथ ही ये घटना घटी? क्यों स्त्री के ही लिए इसके लिए जिम्मेदार बनाया गया? कोई महिला लिख दी होती कि नहीं स्त्री के पेट से बच्चे नहीं होंगे, पुरुष के पेट से बच्चे पैदा होंगे। अरे देखो, शास्त्रों की कुछ मर्यादा है और स्त्री जो है वो हीरा है, जिसमें जरा सा भी अगर खरोच लग जाए तो हीरे की कीमत खत्म हो जाएगी। और पुरुष जो है वो लोहा है, उसको नाली में भी फेंक दो और चाहे जहां उठा करके फेंक दो, वो उसकी कीमत बहुत नहीं है।
मैं वही जानना चाहती हूँ कि इसको ठोक के मानने का आधार है,
बिल्कुल आधार है और एकदम 101% आधार है। और एक बात जान लीजिए कि हमारे यहाँ स्त्रियां हमारे सनातन संस्कृति में भोग की वस्तु नहीं है, ये केवल सृष्टि की वस्तु हैं। हमारे शास्त्रों में साफ साफ लिखा हुआ है कि जो पुरुष स्त्रियों को भोग और वासना की दृष्टि से देखता है वो सद्यः नष्ट हो जाता है। स्त्रियां सृष्टि का विषय हैं और सृष्टि भगवान की बहुत बड़ी कृति है, इसलिए सृष्टि के निमित्त ही स्त्री का भोग होना चाहिए, अन्यथा नहीं होना चाहिए।
क्योंकि ये सब कुछ आज के दौर में मनुस्मृति से कहा जाता है, उससे जोड़ दिया जाता है और ये बहुत बड़ा विवाद का विषय हो जाता है, इसलिए मैंने आपसे ये सवाल पूछा।
ऐसा भी हमारे साथ देखिए, ऐसा है, मनुस्मृति को लोग चबाने के लिए बैठे हैं। मनुस्मृति का अध्ययन किसी ने किया नहीं है। मनुस्मृति में ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है जो वितंडावाद हो या जो समाज को नफरत करता हो, समाज में जो नफरत फैलाता हो, ऐसा कुछ मनुस्मृति में लिखा नहीं है। लोगों ने सुनी सुनाई बातों पर बस अमल करना शुरू कर दिया है। हिंदुस्तान ये है भेड़िया धसान, एक भेड़ कुएं में गिरी तो 100 गिर जाएंगी, 1000 लोग जहाँ गए वहाँ 20,000 लोग चले जाएंगे।
<laughs> जी। <laughs>
बस यहाँ अपनी विवेक को,
तो मतलब वो जो आधा अधूरा ज्ञान है वो अपने लिए भी और समाज के लिए भी खतरनाक है, और इसलिए जानना जरूरी है आपको कि ये अगर करवा चौथ इस विशेष कार्यक्रम में और पति पत्नी की जब बात हो रही है, महिला पुरुष की, पंडित जी जो आपको बता रहे हैं, ये सवाल पूछने के पीछे आधार ही यही था कि इसे सिर्फ यूं ही ना समझा जाए।
हाँ, खतरनाक।
जो भी बोल रहे हैं पंडित जी, एक तो वैज्ञानिक कसौटी पर कसकर हमेशा उनके सवालों का जवाब होता है, और जैसा मैंने कहा कि ठोक बजाकर आप उसे किसी भी कसौटी पर कस सकते हैं कभी भी, इसलिए न मानने का कोई आधार नहीं बनता। और अब आज करवा चौथ पर अखंड सौभाग्य के साथ पति और परिवार की तरक्की की कामना के लिए तुला राशि की महिलाएं अपने पति के साथ कौन से उपाय करें, पंडित जी ये भी बता दीजिए।
देखिए, तुला राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि आपके राशि में सूर्य, केतु, मंगल और बुध 4 ग्रह गोचर कर रहे हैं भैया।
इतने दिनों तक तो इकलौते केतु से आप परेशान थे, अब नीच का सूर्य भी आया हुआ है। तो अगर आप तुला राशि की महिला हैं तो करवा चौथ तो धूमधाम से मनाइए, सफ़ेद रंग के गणेश घर में ले आइए, उनकी खूब मन लगा करके पूजा करिए, दुर्वांकुर और फूल उनको अर्पित करिए, गणेश स्तोत्र, गणेश चालीसा, गणेश जी के मंत्रों का खूब पाठ करिए। इससे हर संकट का निवारण भी होगा और आपकी मनोकामना भी पूरी होगी। वैवाहिक जीवन को सुखी बनाने के लिए तुला राशि के जातकों को चाहिए कि मंगलवार को हनुमान जी को जोड़े से जाकर के पुजारी से चोला चढ़वाएं, चांदी की एक ठोस गोली अपने पास रखें। और क्या करना है, तुला राशि की महिलाओं को चाहिए या तुला राशि के पुरुष को भी चाहिए कि सूर्योदय से पहले आप स्नान कर लें पूरे कार्तिक महीने में, और सूर्योदय होते ही सूर्य को अर्घ दे दें, और कम से कम अपने पूजा स्थान में बैठ करके 3 बार प्राणायाम करके और कम से कम 24 बार गायत्री मंत्र जरूर बोलें। ये उपाय कर लीजिए, आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा, क्योंकि ये कार्तिक का महीना बीमारियों का महीना होता है, बीमारियों का महीना होता है। यम दृष्टा, यमराज की दृष्टि बहुत नज़दीक आ जाती है, यमराज की दृष्टि पृथ्वी के बहुत नज़दीक आ जाती है। डॉक्टर लोग इस समय में कहते हैं कि सीजन अच्छी है, सीजन अच्छी है माने लोग बीमार ज़्यादा हो रहे हैं, और अगर लोग बीमार नहीं होंगे तो डॉक्टर लोग कहते हैं सीजन अच्छी नहीं है। तो आप भी समझ लीजिए, अगर आप सीजन अच्छी करना चाहते हैं तो मत नहाइए सुबह, और अगर सीजन अच्छी नहीं करना चाहते हैं तो सुबह नहाइए, सूर्य को अर्घ दीजिए, गायत्री मंत्र का जप करिए, माथे पे चंदन लगाइए, चारों दिशाओं में आपकी जय जयकार हो जाएगी। इसमें कोई दो राय नहीं है। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब पति और परिवार की तरक्की की कामना के लिए वृश्चिक राशि की महिलाओं को कौन सा उपाय करना चाहिए आज के खास दिन पर, और पति के साथ क्या कर सकती हैं उपाय, ये भी जानते हैं पंडित जी।
देखिए, वृश्चिक राशि की महिलाओं को बताना चाहूँगा कि आपका ट्रांजिट ये है कि आपके 12वें भाव में सूर्य, मंगल, बुध और केतु हैं, और आपका राशि स्वामी भी व्यय भाव में है। तो आप वृश्चिक राशि की जो महिलाएं हैं अपने पति के साथ लाल रंग के श्री गणेश को अपने घर ले आएं, कुमकुम से 108 अखंडित चावल रंग कर भगवान गणेश को अर्पित करें। श्री विघ्न संकट हरणाय नमः इस मंत्र का यथासंभव जप करें। इसके साथ ही वृश्चिक राशि के पति या पत्नी अपने वैवाहिक जीवन को सुखी बनाने के लिए राधा कृष्ण मंदिर में भी इत्र चढ़ाएं, आटे की गोलियां बनाकर मछलियों को खिलाएं। जय मां विंध्यवासिनी।
और आगे बढ़े, धनु राशि के जातकों की चर्चा करें उससे पहले सुमन जी नासिक से एक कॉलर हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुकी हैं। बहुत स्वागत है आपका सुमन जी, अपना प्रश्न पूछिए पंडित जी से।
हाँ, प्रणाम पंडित जी।
हाँ, सदा सुखी रहिए।
पंडित जी, मैं अपने लड़के के बारे में पूछना चाहती हूँ। शुभम चौहान नाम है उसका।
क्या नाम है?
बर्थ है शुभम चौहान।
शुभम।
हाँ, उसका बर्थ है 31 अगस्त 2015। और मेरी एक लड़की है अनन्या चौहान, उसका बर्थ है 9 जून 2012। और मेरा भी स्वास्थ्य सही नहीं रहता है, हम पर मेरे पति से भी ज्यादा मेरा जमता नहीं है, तो इसके बारे में कुछ उपाय बता दीजिए।
देखो, जो तुम्हारा पुत्र है ना, उसके बारे में तो मैं यही बताना चाहता हूँ कि उसको आप एक विधारा की जड़ हरे रंग धागे में बांध करके और बुधवार को गले में धारण करवा दीजिए, उससे उसकी सेहत अच्छी रहने लगेगी। अभी वो 8वें साल में है, 10 साल की उम्र तक उसे सर्दी, जुकाम, बुखार से आपको बचाना चाहिए। दूसरी बात, जो आपने अपने कन्या के बारे में बात किया है, उस विषय में तो मैं यही कहूँगा कि बिटिया तो सब प्रकार से सुलक्षणा है, लेकिन उसकी भी सेहत में आए दिन कुछ न कुछ परेशानी होती है। उसके हाथ से अगर आप 1 किलो चावल, 1 लीटर दूध और आधा किलो चीनी ये किसी शिव मंदिर में 5 सोमवार दान करवा दें तो बच्ची बिल्कुल अच्छी रहेगी और पढ़ाई लिखाई भी उसका अच्छा होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब आगे बढ़ते हुए अब चलिए जल्दी से धनु राशि के जातकों की बात कर लेते हैं, खासकर धनु राशि की महिलाओं की। करवा चौथ है, अखंड सौभाग्य की प्राप्ति करनी है तो पति और परिवार की तरक्की की कामना के लिए धनु राशि की महिलाएं अपने पति के साथ ही कौन सा उपाय करें? पंडित जी।
देखिए, मैं बताना चाहूँगा कि धनु राशि की महिलाओं का जो ट्रांजिट कह रहा है उसके आधार पर आपके एकादश भाव में सूर्य, मंगल, बुध और केतु हैं और आपका राशि स्वामी मेष राशि में स्नेहा दृष्टि से आपके राशि को देख रहा है। तो आज अगर आप गणेश प्रतिमा अभी नहीं लाई हैं तो पीले रंग की गणेश प्रतिमा लाइएगा और उन्हीं की पूजा करिएगा। हल्दी की 5 साबुत गांठ गणेश जी के सामने एक कटोरी में अर्पित करिएगा और दुर्वा में भी हल्दी घोल करके अर्पित करिएगा। ओम गणाधिपतये नमः इस मंत्र का यथासंभव जप करिएगा और अपने वैवाहिक जीवन को सुखी बनाने के लिए 21 बुधवार भगवान गणेश को 21 जोड़ी दुर्वा चढ़ाते रहिएगा। हरे रंग की चूड़ियाँ कन्याओं को भेंट करिएगा। हरी मूंग की दाल का भी आप दान कर सकते हैं। जय मां विंध्यवासिनी।
एक कॉलर हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, उनसे जुड़ने से पहले एक बार फिर आपको बता दें, एक तो आज क्योंकि आप महालाभ उठा पाएं आज के दिन करवा चौथ के इस विशेष पावन अवसर पर, इसलिए नॉन स्टॉप ये पूरा कार्यक्रम अभी भी आप हमें फोन कर सकते हैं। अगर आज तक आपका फोन नहीं मिला तो आज जरूर मिलेगा, फोन कीजिए, आपकी हर एक दाम्पत्य जीवन से जुड़ी समस्या का समाधान पाइए। दूसरा, अब से लेकर के पंडित जी दीपावली तक दीपावली तक विशेष कार्यक्रम और अचूक उपाय आप बताने वाले हैं, आप ही दर्शकों को बताइए।
देखिए, मैं तो सीधी सीधी बात कहता हूँ कि अपने पूरे पुरुषार्थ भर जितना हमारे सनातन धर्म के ग्रंथ हैं और जिससे ऋण, रोग और दरिद्रता दूर हो सकती है, जिससे सद्बुद्धि आ सकती है, जिससे दुर्बुद्धि का नाश हो सकता है, उन सारे विषयों का अपने कार्यक्रम में मैं समावेश करता हूँ।
जी जी
और अगर मुझे मत मानो, मेरी मानो, मैं ये कह रहा हूँ, मुझे मत मानो, मेरी मानो।
वाह जी
जो मैं कह रहा हूँ उस पर कुछ दिन चल के देखो, अगर जिंदगी बदल ना जाए, अगर जिंदगी में राम राज्य महसूस ना होने लगे तो कहिएगा।
जी
मुझे मत मानो, मैं कोई भगवान नहीं हूँ, लेकिन मेरी मानो, इसलिए कि मैं मंथन करके कुछ निकाल करके लाता हूँ आपको सरलता से, सहजता से बताने के लिए। समय आपके पास नहीं है, आप शास्त्रों का अध्ययन नहीं कर पाते, लेकिन मैं कोई बात न तो अपने मन की करता हूँ, न कपोल काल्पनिक करता हूँ। जो भी मैं करता हूँ वो शास्त्र सम्मत बात आपके साथ रखता हूँ, जिसका प्रमाण होता है और जिसकी प्रमाणिकता होती है।
बिल्कुल।
इसलिए
लेकिन जो आपको देखता होगा, लगातार सुनता होगा, वो आपको भी मानेगा, आपकी भी मानेगा, ये भी मैं कह सकती हूँ यहाँ पर।
ठीक है वो,
और इसलिए याद रखिए, आपसे लेकर के दिवाली तक हर दिन बेहद अचूक उपाय किससे जुड़े हुए, आपके फाइनेंशियल कंडीशन से जुड़े हुए। दरिद्रता है, किसी भी प्रकार का लोन है, किसी भी प्रकार का संकट है, घर में बन नहीं पा रहा, हर एक समस्या का समाधान मिलेगा आपको। अब कृतिका से जुड़ लेते हैं, हमारे साथ जुड़ चुकी हैं कॉलर लखनऊ से। बहुत स्वागत है आपका कृतिका, Kaalchakra में अपना प्रश्न पूछिए।
प्रणाम पंडित जी, मेरा नाम कृतिका सिंह है, मैं लखनऊ से बोल रही हूँ।
हाँ
मेरा आपसे दो प्रश्न थे।
जी
एक मेरे बड़े भाई शिवराज सिंह के बारे में, जिनका जन्म 11 जनवरी
बेटा, आप इतना धीरे बोल रही हो कि मैं सुन नहीं पा रहा हूँ, आप अपना वॉल्यूम तेज करो।
मेरे भाई के बारे में, बड़े भाई के बारे में प्रश्न पूछना था पंडित जी आपसे।
जी
उनका जन्म 11 जनवरी 2001 में हुआ था, रात के 1:12 पे।
जी
ये अपनी इंजीनियरिंग कर चुके हैं पंडित जी, पर अभी कुछ कर नहीं रहे हैं, तो ये आगे क्या करेंगे?
जी। देखिए, ऐसा है कि आपके बड़े भाई हैं और आपके बड़े भाई भाव का स्वामी मंगल है, जो इस समय सूर्य के साथ अस्त हुआ पड़ा है। एक तो इनके अंदर एम्बिशन की कमी है बेटा, महत्वाकांक्षा की कमी है, और इनके अंदर महत्वाकांक्षा जागृत करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि इनसे हनुमान चालीसा का पाठ नित्य कराया जाए और शनिवार को सुंदरकांड का पाठ कराया जाए। अगर शनिवार को सुंदरकांड का पाठ करना शुरू कर देंगे और हनुमान मंदिर जाना शुरू कर देंगे तो कुछ ही दिनों में इनके अंदर का पुरुष जागृत होगा और ये अपने उत्तरदायित्व का ठीक ढंग से निर्वाह करना शुरू करेंगे। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब बढ़ते हैं आगे, मकर राशि वालों महिलाओं की बात कर लेते हैं। आज करवा चौथ पर अखंड सौभाग्य के साथ पति और परिवार की तरक्की की कामना के लिए मकर राशि की महिलाएं अपने पति के साथ कौन से उपाय कर सकती हैं ताकि सौभाग्यवती भवा का वरदान आपको भी प्राप्त हो? पंडित जी।
देखिए, मकर राशि से दसम भाव में बुध, सूर्य, मंगल, केतु की स्थिति है और द्वितीय भाव में शनिदेव विराजमान है और सुख स्थान में बृहस्पति, पराक्रम स्थान में राहु। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि अपने पति के साथ नीले रंग की गणेश प्रतिमा की उपासना करें, भगवान गणेश को काले तिल अर्पित करें, दुर्वा पर इत्र छिड़क कर अर्पित करें। गणेश अथर्वशीर्ष का प्रतियोगी परीक्षा में जाने वाले लोग जरूर पाठ करें। वैवाहिक जीवन को सुखी बनाने के लिए एक कटोरी पानी में एक चांदी का टुकड़ा डालकर अपने घर में सदा रखें। जय मां विंध्यवासिनी।
कुंभ राशि की महिलाएं और उनके पति कैसे पूजा पाठ करें, क्या कुछ उपाय आज आप कर सकते हैं इस बेहद विशेष दिन पर, पावन दिन पर? पंडित जी।
देखिए, कुंभ राशि की महिलाओं को बताना चाहूँगा कि आपके राशि में शनिदेव विराजमान हैं और आपके सप्तम भाव में शुक्र विराजमान है। शुक्र और शनि दोनों परस्पर आमने सामने हैं और आपके भाग्य भाव का स्वामी शुक्र है जो परस्पर दृष्टि दे रहा है। आप जाइए, आसमानी रंग के भगवान गणेश को अपने घर ले आइए और उनकी पूजा उपासना जितनी आपकी शक्ति सामर्थ्य है वैसे करिए और सिंदूर लगा करके, सिंदूर का तिलक लगा करके, हल्दी का तिलक लगा करके उनकी पूजा करिए। गुड़ की मीठी रोटी देसी घी में बना करके गणेश जी को भोग लगाइए। ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र का जप करिए। कुंभ राशि के जातक चाहे पति हो या पत्नी, अपने वैवाहिक जीवन को सुखी बनाने के लिए रविवार को अपने बेडरूम में एक तांबे का सिक्का रख सकते हैं। सूर्य को हर रोज़ तांबे के लोटे में पानी, अक्षत, गुलाब जल डाल करके अर्घ दे सकते हैं। ध्यान रखिएगा, कभी भी तांबे के लोटे में गुड़ या चीनी ना डालें। जय मां विंध्यवासिनी।
हमारे साथ एक और कॉलर इस वक्त जुड़ी हुई हैं, उनका रुख करने से पहले एक बार फिर अपने दर्शकों को बता दें, कल का कार्यक्रम बेहद खास होने वाला है। कल कैसे आपकी इस दिवाली होगी चांदी ही चांदी, चांदी से जुड़े कौन से अचूक उपाय ताकि धन धान्य से भर देने वाली देवी की पूजा होती है उस दिन, कौन से महा उपाय आप कर सकते हैं, कल पंडित जी आपको कल के कार्यक्रम में बताने वाले हैं। हमारे साथ है गुरुग्राम से इस वक्त एक कॉलर जुड़ी हुई हैं, सीमा जी। स्वागत है आपका, अपना प्रश्न पूछिए सीमा जी।
नमस्कार पंडित जी, मेरा नाम सीमा है और मैं गुरुग्राम से बोल रही हूँ।
हाँ जी
मैं अपने बड़े बेटे के बारे में पूछना चाहती हूँ।
जी।
उसने IIT से ग्रेजुएशन किया है और अब UPSC की तैयारी कर रहा है। वो क्लियर कब तक हो पाएगा उसका? उसका जन्मदिन है 13 अक्टूबर 1999 रात के 10:48।
देखो ऐसा है सीमा जी, आपके पुत्र भाव का स्वामी बुध है, आजीविका भाव का स्वामी उसके जो है वो है बृहस्पति। बुध और बृहस्पति की अभी जो स्थिति है परस्पर सप्तम है। आपका बेटा अपने मिशन में कामयाब होगा, इसमें दो राय नहीं है, लेकिन हो सकता है कि इसमें अभी सन 2026 का फरवरी और मार्च तक का समय लग जाए। इसलिए अगर वो पहली बार प्रीलिम्स देने जा रहे हैं 2024 में, और प्रीलिम्स मुझे लगता है क्वालिफाई कर लेंगे, लेकिन अगर मेंस में नहीं होता है तो ना उन्हें डिप्रेस होना चाहिए और ना उन्हें उदास होना चाहिए, बल्कि उन्हें और अच्छे ढंग से गणेश भगवान की पूजा करके और तैयारी करना चाहिए। क्योंकि अगर 2024 में सिलेक्शन होगा तो वो बहुत नीची रैंक रहेगी, अगर 2026 में सिलेक्शन होगा तो वो मेरिट में आ जाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो उनको कहिए कि हानि लाभ को छोड़ करके, कर्म के फल को छोड़ करके केवल अपना कर्म करें, अध्ययन करें और गणेश जी की पूजा उपासना करें, इसी से सारी मनोकामना पूरी हो जाएगी।
और मीन राशि के जातकों की बात करने से पहले हमारे साथ इस वक्त एक कॉलर है। स्वागत है आपका फोन लाइन पर, अपना प्रश्न पूछिए और सवालों का जवाब पंडित जी।
हेलो।
नाम बताइए।
हेलो।
हाँ बोलो बेटा।
हाँ, रश्मि मिश्रा पंडित जी। पंडित जी पैर छुए।
हाँ सुखी रहो। लक्ष्मी मिश्रा की रश्मि?
पंडित जी रश्मि रश्मि।
अच्छा बोलो।
पंडित जी मेरा बेटा है, उसका डेट ऑफ बर्थ है 2007 18 मार्च और दिन इतवार।
जी जी जी।
पंडित जी वो हमेशा बीमार रहता है और उसकी मतलब कितनी मेहनत करे फल नहीं मिलता है। बेटी है, उसका जन्म है 4 अगस्त 2011 और दिन बृहस्पतिवार। तो वो पंडित जी अभी उसकी तैयारी कर रही है RMC की, तो उसमें उसका होगा कि नहीं और क्या बच्चे का लड़के को क्या करवाएं। और पंडित जी मैं आज बहुत सालों से आपका लगा रही हूँ, आज माँ की कृपा से आज लगाए जाके। और पंडित जी मैं पूजा करने लायक नहीं हूँ अभी, तो मैं कैसे पूजा करूँ आज करवा चौथ की?
हाँ तो ठीक है बेटा, पूजा मत करो, मानसिक रूप से भगवान गणेश का स्मरण करो, व्रत रख सकती हो। हाँ दूसरी बात ये कहना चाहता हूँ ना, देखो ये रश्मि जो है तुम्हारा जो पुत्र है, इसका जो स्वास्थ्य खराब रहता है, इसके रोग भाव का स्वामी चंद्रमा है। अगर तुम 5 किलो चावल, 3 मीटर सफ़ेद कपड़ा और एक बजने वाला शंख, ये 3 चीज़ें अपने बेटे से सोमवार को अपने कुल पुरोहित को या किसी मंदिर के पुजारी को दान करवा दो और हर 6-6 महीने पर ये दान 5 बार करवा दो, तुम्हारा बेटा कभी 1 मिनट के लिए भी बीमार नहीं होगा। क्योंकि चंद्रमा उसका रोगेश है, जिसके कारण एलर्जी की प्रॉब्लम होती है और बार बार वो बीमार हो रहा है।
ये इस बात को अच्छी तरह से समझ लो। और जहाँ तक पूजा पाठ करने की बात है तो आप मन में आज अपने मतलब की पूजा पाठ कर लें, मन में मतलब आप संकल्प लेकर के और आज व्रत रखें, लेकिन पूजा पाठ न तो चंद्रमा को अर्घ दें और न ही दूसरी किसी पूजा में सम्मिलित हों और न तो मूर्ति का स्पर्श करें। ठीक है, इसका फल आपको माता देंगी, अवश्य देंगी। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब बात मीन राशि वाली महिलाओं की। आज करवा चौथ पर अखंड सौभाग्य के साथ पति और परिवार की तरक्की की कामना के लिए मीन राशि की महिलाएं कौन सा उपाय कर सकती हैं पंडित जी?
देखिए, मीन राशि की महिलाओं को बताना चाहूँगा कि आज मीन राशि की महिलाएं करवा चौथ पर जो ग्रह गोचर है मीन राशि का, वो तो यही कह रहा है कि द्वितीय भाव में बृहस्पति है, लग्न में राहु आ गया है, तृतीय भाव में चंद्रमा आ गया है। कुल मिलाकर के पीले रंग के गणेश आपको घर लाना चाहिए। हल्दी की 5 गांठें एक पीतल की कटोरी में रख करके गणेश जी के सामने रखना चाहिए। पीले फूलों के माला से गणेश जी का श्रृंगार करना चाहिए। मीन राशि के पति पत्नी दोनों को चाहिए कि वैवाहिक जीवन को सुखी बनाने के लिए अशोक के पेड़ के 7 पत्ते सोमवार को अपने बेडरूम में लगाना चाहिए, या 7 पत्तों का एक छोटा सा वो बना करके बंधनवार अपने मेन जो बेडरूम है उसके बाहर लगा देना चाहिए। निश्चित रूप से आपके बेडरूम में कोई निगेटिविटी नहीं रहेगी। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब आज दिन की, आज इस बेहद पावन खास दिन की पंडित जी आखिरी कॉलर है हमारे साथ मुकेश जी। स्वागत है आपका मुकेश जी, अपना प्रश्न पूछिए। सुन पा रही हैं आप हमें?
हाँ, सुन पा रही हूँ मैडम। हेलो।
अपना प्रश्न पूछिए आप।
हाँ पंडित जी, जय विंध्यवासिनी।
जय मां विंध्यवासिनी।
हाँ पंडित जी, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है, मैं बड़े दिल से देखती हूँ। आप तो लोगों का बहुत भला कर रहे हो। मुझे 12-13 साल हो गए आपकी प्रोग्राम देखते हुए। बहुत अच्छा प्रोग्राम करते हो, बड़े मार्गदर्शन करते हो, पब्लिक को बहुत अच्छा सिखा रहे हो, बहुत अच्छे उपाय बताते हो। लेकिन पंडित जी, मेरी उम्र 50 साल हो चुकी है। मेरा एक ही प्रश्न है, मेरे 4 बच्चे हैं, दोनों लड़कियों की शादी हो चुकी है, लेकिन मेरा बड़ा बेटा मुझे बहुत परेशान कर रहा है।
जरा तेज बोलो बेटा, तेज तेज बोलो।
मैं उसकी डेट ऑफ बर्थ नहीं जानती हूँ, लेकिन उसका नाम हरिओम है। वो सरकारी नौकरी करता है, शादी के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। वो शादी करने को मना करता है, रिश्ते बहुत हैं।
हरिओम नाम है ना? देखो, हरिओम का तो भविष्य जो मुझे दिखाई दे रहा है, सूर्य और शनि ये दोनों ग्रह इस समय बृहस्पति के साथ इत्तेसाल में हैं।
हेलो।
भविष्य ठीक है, भविष्य में कोई दिक्कत नहीं है। तुम बस एक उपाय करके देख लो छोटा सा, एक तांबे का तार, एक चांदी का तार, एक सोने का तार, समान मोटाई वाले 3 तार लेकर के उसको ऐंठन लगा करके और उसको जोड़ करके दाहिने हाथ की अनामिका उंगली में रविवार को सुबह धारण करवा दो। निश्चित रूप से ये अंगूठी धारण करने के 40 दिनों के अंदर आपके बेटे का भविष्य जैसा चाहेंगे वैसा शुरू हो जाएगा। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब आखिर में, क्योंकि हर बाधा आपके जीवन से, सौभाग्य की कामना तो हमने कर ली, हर बाधा आपके जीवन से दूर हो जाए, इसलिए सर्वा बाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्वितः मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशया। और पंडित जी ने जो कुछ बताया, पंडित जी हृदय से बहुत बहुत आभार आपका, इतनी खूबसूरत चर्चा के लिए आज का दिन।
धन्यवाद।
और उम्मीद करती हूँ इन अचूक उपायों से आज आपका दिन बहुत उत्तम बीतेगा, कामना भी यही करते हैं आपके लिए। आज के लिए Kaalchakra की पूरी टीम को इजाजत दीजिए, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप जरूर देखते रहिए न्यूज़ 24। नमस्कार।